Hi twelfties, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं तबिता और गाइस आज के इस वीडियो में हम share capital चैप्टर के MCQs करने वाले हैं, जिसका पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल जिसका नाम है Tabita Massey class 12 वहां पर भी मिल जाएगा, या फिर इंस्टाग्राम पर जो मेरी आईडी है Tabita Massey वहां भी मिल जाएगा। आज हम सीखेंगे गाइस कि हमें MCQs कैसे आ, करने होते हैं। बेसिकली स्टूडेंट्स जो यही चीज़ पूछते हैं कि MCQs को किस तरीके से करें, तो गाइस सबसे ज़्यादा MCQs में जो गलती होती है उसकी वजह क्या होती है कि हम MCQs बड़े ही जल्दबाजी में करते हैं, लेकिन MCQs के लिए एक पर्टिकुलर टाइम दिया जाता है, दैट इज 2 मिनट। तो आपको सोच समझ के MCQs करने होते हैं। MCQs ऐसे नहीं है ए बी सी डी चार ऑप्शन है, कुछ भी सेलेक्ट कर दिया, इसीलिए गलत हो जाते हैं। तो आपको सोच समझ के उस चैप्टर में इन्वॉल्व होना है। अगर शेयर चैप्टर का है, एडमिशन का है, सबसे पहले आप अपने आप को इन्वॉल्व करें कि पूछना क्या चाह रहा है और सोच समझ के आंसर करें, तो गलती कम होगी। अक्सर ऐसा क्या होता है, हम बस ऊपरी तौर पर ज़्यादा इन्वॉल्व नहीं होते और ऐसा लगता है कि ये आंसर होगा, क्लिक कर देते हैं, बट ऐसा नहीं, आपको पूरी तरीके से सोचना है, टाइम लेना है। आपको ये नहीं है कि एक सेकंड दो सेकंड में बस उसको अटेम्प्ट करना है, आपको 2 मिनट दिए जाते हैं पर MCQs के लिए, तो टेक योर टाइम और आसानी से उसको अटेम्प्ट करना है। अब हम जो MCQs करने वाले हैं गाइज वो है share capital चैप्टर का। इसमें फर्स्ट जो दे रखा है वो प्रैक्टिकल MCQ है, जिसमें उन्होंने बोला है अमन लिमिटेड एक कंपनी है जिन्होंने अलॉट करे हैं गाइज, अलॉटेड 10,000 शेयर्स। कितने शेयर्स अलॉट करे हैं? 10,000, और to the applicant of 14,000 shares, यानी कि एप्लीकेंट्स कितने थे गाइस? एप्लीकेंट्स थे आपके 14,000, यानी कि 14,000 शेयर्स के लिए अप्लाई किया गया था, उन्हें हमने 10,000 शेयर्स दिए हैं on a pro rata basis. The amount payable on application is 2 per shares. तो एप्लीकेशन पर गाइस कितने रुपए हैं? 2 रुपए के हिसाब से पैसा दिया है, जिसमें एक Rahul Hussain applied for 420 shares. तो राहुल ने कितने अप्लाई करे हैं? राहुल ने अप्लाई करे हैं 420 शेयर्स अप्लाई करे हैं। अब आगे वो क्या कहते हैं, the number of shares allotted, यानी कि अलॉटेड शेयर्स निकालने हैं हमें राहुल के, ठीक है। दूसरा उन्होंने बोला है amount carried forward for adjustment against allotment, यानी कि इसने कितना एडवांस दिया कि हम अलॉटमेंट में एडजस्ट करेंगे इसका पैसा, तो कितना इसने एडवांस दिया। तो बहुत इजी सा कंसेप्ट है, आप सबको पता है जब भी अप्लाइड या अलॉटेड निकाला जाता है तो क्या फॉर्मूला लगता है। सबसे पहले हमें राहुल के अलॉटेड शेयर्स निकालने हैं, राइट। तो आपका जो फॉर्मूला बनेगा वो किस बेसिस पे बनेगा, आपको जो निकालना होता है वो टोटल अलॉटेड ऊपर आ जाएगा divided by total applied into applied by Rahul. आपको पूरा लिखना है गाइस, ठीक है। टोटल अलॉटेड कितने हैं हमारे? 10,000।
अप्लाइड कितने हैं? फोर्टीन थाउजेंड और इसने कितने अप्लाई करे गाइस? फोर ट्वेंटी। तो आपको ये फॉर्मूला कैसे लगाना होता है, इसे कैसे याद कर सकते हो? जो भी चीज़ आपको निकालनी होती है, अगर उन्होंने बोला अलॉटेड निकालो तो टोटल अलॉटेड ऊपर आता है, अगर वो बोलेंगे अप्लाइड निकालो तो टोटल अप्लाइड ऊपर आएगा और अलॉटेड नीचे। तो जो निकालना होता है वो चीज़ ऊपर आती है। अब यहाँ पे अगर हम इसको कट करें तो ये आ जाएगा थ्री हंड्रेड शेयर्स, यानी कि इसने अप्लाई करे थे, इसको अलॉट हुए थ्री हंड्रेड शेयर्स, ठीक है। तो इसमें जो हमें ऑप्शंस नज़र आ रहे हैं, इन्होंने जो MCQs में हमें ऑप्शंस दिए हैं, एक में सिक्सटी शेयर्स दे रखा है, एक में थ्री ट्वेंटी शेयर्स, एक में थ्री फोर्टी शेयर्स और एक में थ्री हंड्रेड शेयर्स। तो ऑफ कोर्स जो डी ऑप्शन है थ्री हंड्रेड शेयर्स का वो सही होगा, बट इसमें इन्होंने अमाउंट भी दे रखा है कि कितना, तो टू फोर्टी तो हम उसे चेक कर सकते हैं क्या इतना ही बनता है। तो देखो फोर ट्वेंटी के हिसाब से इसने एप्लीकेशन मनी दी होगी टू रुपीज़, जो कि आठ सौ चालीस बनेगी। हमने इसके एडजस्ट करे छः सौ रुपये, तो येस टू फोर्टी, तो यानी कि हमारा जो ऑप्शन डी है वो करेक्ट है, ठीक है। तो आप इस तरीके से कर सकते हो। कई बार आपको ऐसा भी हो सकता है कि दो ऑप्शन सी भी थ्री हंड्रेड शेयर्स दे रखा हो, बट यहाँ पे जैसे इसका अमाउंट निकल के आ रहा था दो सौ चालीस, इधर दे रखा हो तीन सौ, तो आपको ये निकालना भी ज़रूरी है चेक करने के लिए, ठीक है, क्योंकि उन्होंने बोला है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, आसान था। इसके बाद गाइस सेकंड जो है MCQ वो है shares can be issued. First option है शेयर्स कैसे इशू किया जा सकता है, डिस्काउंट पर, सेकंड क्रेडिट पर, थर्ड कैश और consideration other than cash, fourth है कैश ओनली। तो आपके हिसाब से क्या होना चाहिए, शेयर्स के डिस्काउंट पर इशू करे जा सकते हैं? नो। क्रेडिट पर? नो। कैश और consideration cash? Yes. Cash only? No. सिर्फ कैश नहीं, कैश के साथ कंसिडरेशन अदर देन कैश भी है, जिसमें हम बिल्डिंग या बिजनेस जब परचेज करते हैं, मशीन परचेज करते हैं, तो भी हम शेयर इशू कर सकते हैं। तो क्वेश्चन नंबर सेकंड में कौन सा ऑप्शन होगा? सी होगा हमारा। ओके, थर्ड क्वेश्चन गाइस जो पूछा गया है, first call amount received in advance, यानी कि आपको फर्स्ट कॉल में फर्स्ट कॉल का अमाउंट पहले ही रिसीव्ड हो जाता है from the share holder before it is actually called up by the director, यानी कि डायरेक्टर ने मांगा नहीं और आपने अलॉटमेंट मनी के साथ ही फर्स्ट कॉल का अमाउंट दे दिया। अब वो आगे पूछते हैं वो क्या होगा, उसका ट्रीटमेंट क्या होगा। उन्होंने सबसे पहले बोला डेबिट किया जाएगा कॉल्स इन एडवांस में। सेकंड ऑप्शन उन्होंने दिया आपको credited to share allotment account, ठीक है। थर्ड उन्होंने ऑप्शन बोला है debited to first and fine first call account, अच्छा फाइनल नहीं है, फर्स्ट है। एंड डी उन्होंने गाइस बोला है credited to calls in advance account. आपके हिसाब से क्या ऑप्शन होना चाहिए कि अगर आप अलॉटमेंट, सोचो अलॉटमेंट के साथ आपने फर्स्ट कॉल एडवांस दे दी तो हमारी क्या एंट्री बनती है? अगर हम एडवांस पैसा देते हैं तो बैंक में डेबिट होता है, पहले आया कहाँ से, टू शेयर अलॉटमेंट से। अगर शेयर अलॉटमेंट से सपोज करो एक लाख आने थे, ठीक है, एक लाख की जगह हमें एक लाख दो हज़ार आ गए, तो ये दो हज़ार हम किस में डालते हैं, कॉल्स इन एडवांस अकाउंट में, कि दो हज़ार हमें एडवांस आए, तो हमने क्या किया है, कॉल्स इन एडवांस को क्रेडिट किया है। तो इसमें क्या ऑप्शन होगा, credited to calls in advance, क्योंकि डेबिट नहीं होगा, ठीक है, और ना ही शेयर अलॉटमेंट का इससे कोई रिलेशन है। हमने पर्टिकुलर अकाउंट खोला है जिसका नाम होता है कॉल्स इन एडवांस और वो क्रेडिट किया जाता है, ठीक है। तो इस तरीके से हम उसे सिलेक्ट करेंगे, ना ही ये ऑप्शन है। तो सिर्फ कौन सा ऑप्शन है आपके पास, डी, जो कि करेक्ट है। इसके बाद गाइस आपके पास जो नेक्स्ट MCQ है वो है मिनिमम सब्सक्रिप्शन। सबको पता है मिनिमम सब्सक्रिप्शन कितनी होनी चाहिए। Amount of 90% is related to which share capital, किस share capital से रिलेटेड होती है? Authorised capital, issued capital, paid up capital and the D is none of the above. So guys minimum subscription का जो कंसेप्ट है वो किस कैपिटल के साथ रिलेटेड है? ऑथराइज के साथ? नो, ऑथराइज कैपिटल वो होती है जितने कंपनी की मैक्सिमम लिमिट होती है शेयर इशू करने की, तो इसके साथ तो नहीं। इश्यूड कैपिटल यानी कि आप जब भी कैपिटल इशू करते हो तो मिनिमम 90% तो आपके पास सब्सक्रिप्शन आनी चाहिए। सो ये किसका पार्ट होगा? इश्यूड कैपिटल का, राइट। इसके बाद गाइस क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है, a company purchase machinery, company machinery purchase करती है, ठीक है, कितने की मशीन परचेज कर रही है? वन लाख एटी थाउजेंड की, ठीक है। अब वन लाख एटी थाउजेंड की गाइस जो मशीन परचेज करी जा रही है उसके अगेंस्ट हम कंसिडरेशन शेयर इशू कर रहे हैं at a premium of twenty percent, तो हमने प्रीमियम पे करे हैं ट्वेंटी परसेंट के, ठीक है। What will be the face value of shares? बहुत इजी सा कंसेप्ट है गाइस, आपको चार ऑप्शन दिए हैं, ए one lakh fifty thousand, B option है one lakh forty four thousand, C option है आपके पास one lakh eighty thousand and D option है आपके पास टू लैख सिक्सटीन थाउजेंड। थोड़ा सा लाइट हो गया मार्कर। ओके, आपके पास चार ऑप्शन है गाइस, इसमें से हमें कौन सा करेक्ट है, इसमें से कौन सा करेक्ट है जो हमें चूज करना है, तो बहुत इजी सा है। देखो यहाँ पे हमें शेयर की कोई भी वैल्यू नहीं गिवन है, तो लेट आप कुछ भी कर सकते हो। अगर आपने हंड्रेड एज्यूम करी तो प्रीमियम हो गया twenty percent of hundred is twenty rupees. हम कैसे निकालते हैं number of shares? Number of shares हम निकालते हैं जो भी हमारा परचेज कंसिडरेशन है डिवाइडेड बाय शेयर वैल्यू, तो हंड्रेड प्लस ट्वेंटी, वन लाख एटी को डिवाइड करो वन ट्वेंटी से, कट करेंगे पंद्रह हज़ार अगर हमारे शेयर्स की वैल्यू आई तो पंद्रह हज़ार को हमें मल्टीप्लाई करना है किससे? वन ट्वेंटी, पंद्रह हज़ार आ रही है, नहीं पंद्रह सौ आ रही है गाइस, पंद्रह सौ को मल्टीप्लाई करना है सौ रुपये शेयर वैल्यू से, एक लाख पचास हज़ार। तो ए ऑप्शन करेक्ट होगा। आप चाहे तो यहाँ पे टेन भी मान सकते हो, आप चाहे तो हंड्रेड भी मान सकते हो। अगर आप टेन मानोगे तो ये टेन का ट्वेंटी परसेंट टू रुपीज़ आएगा, तो यहाँ पे आपको बारह लिखना होगा। बात वही पड़ती है गाइस, आपको फॉर्मूला याद होना चाहिए, परचेज कंसिडरेशन डिवाइडेड बाय जो भी आपका शेयर प्राइस है, विद प्रीमियम है तो प्रीमियम ऐड करेंगे, डिस्काउंट है तो लेस करेंगे, पार है तो वही रहने देंगे। तो ये कंसेप्ट है गाइस आज के MCQs के। आई होप आप लोगों को समझ आए होंगे, और अगर कुछ भी डिफिकल्टी हुई है तो ज़रूर शेयर करना गाइस, क्योंकि ये फर्स्ट वीडियो थी MCQs पर। आप अपने सजेशंस भी दे सकते हैं कि मैं किस तरीके से MCQ से रिलेटेड वीडियोस आपके साथ शेयर कर सकूं। और अगर समझ आई है तो please like share and comment ज़रूर करना। और यस, आप अपनी क्वेरी मेरे से youtube पर या फिर इंस्टाग्राम पर पूछ सकते हैं। Thank you.